हेलो नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम Indian Evidence act के सेक्शन वन टू सिक्सटीन तक कवर करने वाले हैं। इसके बेसिक नॉलेज आपको पता होनी चाहिए। ये जो बेसिक नॉलेज है बता रहा है कि Indian Evidence act को ड्राफ्ट किया गया था सर जेम्स एफ स्टीफन के द्वारा, सर जेम्स एफ स्टीफन के द्वारा। इसको हम प्रोसीजरल लॉ, प्रक्रियात्मक विधि कहते हैं। एडजेक्टिव लॉ विशेषता दर्शाने वाला कानून है ये। सिविल एंड क्रिमिनल प्रोसीडिंग दोनों पर लागू होता है। रेट्रोस्पेक्टिव भूतलक्षी प्रभाव रखती है। लेक्स फोरी, लेक्स फोरी कानून है ये, ठीक है। केम इनटू फोर्स कब आया? फर्स्ट सितंबर अठारह सौ बहत्तर को लागू हुआ। Three parts, eleven chapter, one sixty seven section है, ठीक है दोस्तों। अब हम करते हैं इसका सेक्शन वन। सेक्शन वन जो चैप्टर वन में आता है। सेक्शन वन के अंदर क्या बताया गया है, जो कि है इसका title the Indian Evidence Act 1872, whole of India, ये पूरे इंडिया पर लागू होता है। फर्स्ट सितंबर 1872 मतलब अठारह सौ बहत्तर से ये लागू कर दिया गया था। कहाँ पर अप्लाई होता है और कहाँ पे अप्लाई नहीं होता है ये दोस्तों, ये ऑल जुडिशियल प्रोसीडिंग मतलब कि सभी जुडिशियल प्रोसीडिंग पर लागू होता है, वहाँ पर अप्लाई होता है। मगर ये army act, naval discipline act, the Indian navy act, the air force act, affidavit शपथ पत्रों और आर्बिट्रेटर माध्यस्थ की जो कार्रवाई होती है उस पर यह लागू नहीं होता, वहां पर अप्लाई नहीं होता है, ठीक है। तो अप्लाई कहाँ पे होता है, अप्लाई कहाँ पे नहीं होता है, आपको पता चल गया है। सेक्शन सेकंड, सेकंड को रिपील कर दिया गया, मतलब हटा दिया गया। सेक्शन थ्री इंटरप्रिटेशन क्लोज, निर्वचन खंड, इसके अंदर जो है डेफिनेशन की बात की गई है, जैसे कि कोर्ट्स, न्यायालय क्या है, न्यायालय के अंदर ऑल जजेस, magistrates and legally authorised to take evidence, जो लीगली तौर पे, कानूनी तौर पे जो एविडेंस लेते हैं उसको ही शामिल किया गया है, ठीक है। ये तीनों को ही कोर्ट के अंदर बताया गया है। अब फैक्ट के बारे में दोस्तों, फैक्ट क्या होते हैं, तथ्य जो होते हैं फैक्ट होते हैं, मतलब कि फैक्ट होते हैं टू टाइप्स होते हैं, एक तो रेलिवेंट सुसंगत और फैक्ट इन इशू विभागक तथ्य। भाई जैसे कि दो है, दो व्यक्ति है ए और बी, ए और बी की लड़ाई हो जाती है, मतलब कोई ना कोई कारण होता है, तो फैक्ट इन इशू, कोई ना कोई इशू हो जाता है तो वो फैक्ट इन इशू रहता है, ठीक है। अब उनकी लड़ाई लड़ाई हुई तो लड़ाई होने में जब लड़ाई हुई कारण था तो लड़ाई हुई फिर कोर्ट में जाएंगे, कोर्ट में जाके कोई एविडेंस देंगे कि भाई इसने मुझे मारा था, कोर्ट बोलेगी क्या क्यों मार, इसने मारा तो तुम्हारे पास कोई सबूत है? हाँ जी सबूत है। क्या है वो सबूत? सबूत ये है कि वीडियो फुटेज है, तो रेलिवेंट फैक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रेलिवेंट फैक्ट तो एविडेंस के रूप में काम करेगा।
ठीक है, तो रेलिवेंट हो जाते हैं वे, तो इरेलीवेंट को कोर्ट में नहीं माना जाता है। अब document, public document, private document या एविडेंस, एविडेंसली डॉक्यूमेंट, ठीक है, तो डॉक्यूमेंट की जो पूरे लिस्ट है जो उसकी वीडियो बन जाएगी अलग से। तो ये पॉइंट, छोटे छोटे पॉइंट ये आपको समझ लेने हैं, ठीक है। एविडेंस आपको पता होना चाहिए, एविडेंस कोई से भी एविडेंस हो सकते हैं, बहुत तरीके के एविडेंस होते हैं, ठीक है। तो prove, disprove and not prove, तो ये जो है ये इसके अंदर डेफिनेशन में इनके बारे में बताया गया है, ठीक है दोस्तों। अब हम करते हैं next section, section four. Section four दोस्तों प्रिज्यूम करता है। प्रिज्यूम का मतलब है कि जैसे कि तीन टाइप्स इसमें बताए गए presume, may presume, shall presume, conclusive presume. उपधारणा कर सकेगा, उपधारणा करेगा, निश्चायक सबूत। उपधारणा कर सकेगा का मतलब होता है दोस्तों कि जैसे कोर्ट में, कोर्ट में कि जो एविडेंस होते हैं वो उन एविडेंसों को कोर्ट मान भी सकती है और नहीं भी मान सकती है। तो वे क्या होते हैं दोस्तों, वे होते हैं ये मे प्रिज्यूम। क्या हो जाएंगे वे, मे प्रिज्यूम। सेल प्रिज्यूम का मतलब होता है दोस्तों कि कोर्ट, उस कोर्ट को मानना ही पड़ेगा, क्या है, न्यायालय को जो है मानना ही पड़ेगा, ठीक है। वे होते हैं shall presume. Conclusive presume, conclusive presume वे होते हैं दोस्तों वहां पर न्यायालय में जैसे कि कोई फैक्ट होते हैं उनको साबित हो जाने पर फिर अन्य को साबित मानेगा या उसे ना साबित भी कर सकता है, ठीक है। मतलब कि कोई भी जैसे कोर्ट में, आ, जो फैक्ट होते हैं वो, वो मा-, उन, उनको उन फैक्टों को प्रूफ किया जाता है, ठीक है, जब भी उनको माना जाता है। नहीं किया जाएगा तो डिसप्रूव हो जाएंगे। जैसे कोई भी फैक्ट होते हैं उन, अगर वे फैक्ट अगर प्रूव नहीं होते हैं तो उनको डिसप्रूव किया जा सकता है, तो जो फैक्ट जो ऑलरेडी मिल चुके हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कंक्लूसिव प्रिज्यूम होते हैं। तो तीन तरीके होते हैं, may presume, shall presume, conclusive presume. अब आते हैं दोस्तों सेक्शन फाइव में। सेक्शन फाइव बोलता है एविडेंस जो होते हैं टू टाइप्स लिए जाएंगे, फैक्ट्स इन इशू और विभागक तथ्य बोलते हैं इनको, और रेलिवेंट फैक्ट्स संगत तथ्य। ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि fact in issue and relevant facts के बारे में। जो कोई भी एविडेंस होगा दोस्तों, कोई भी फैक्ट होगा तो एविडेंस होगा वो इन्हीं टू टाइप्स में लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा section five. Section six, same transaction, एक ही सह व्यवहार के भाग। डॉक्ट्रिन ऑफ रेस जेस्टे का जो सिद्धांत है इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसका मतलब ये होता है कि जैसे कि दोस्तों कोई भी क्राइम हो रहा है, जैसे कि ए ने बी को मार दिया, क्या मार दिया, ए ने बी को, बी का मर्डर कर दिया, और उसी टाइम वहां पे सी खड़ा था, तो सी सेम ट्रांजैक्शन मतलब उसी वक्त जब क्राइम हो रहा है तो उसी समय जो भी घटनाएँ होती है, जो उसी समय का जो पार्ट होता है तो वही सेम ट्रांजैक्शन होता है। तो वही फैक्ट होते हैं, वही मतलब कि फैक्ट वही एविडेंस के रूप में माने जाते हैं। जैसे ए ने बी को मारा और जो है सी वहाँ से देख रहा है उसको तो वो क्या माना जाएगा एविडेंस का हिस्सा माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इसका जो एक्सेप्शन है मतलब अपवाद क्या है, hearsay evidence is no evidence, मतलब कि अनुसृत साक्ष्य साक्ष्य नहीं है, मतलब सुनी सुनाई जो बातें होती है उनको नहीं माना जाएगा। जैसे कि भाई ए ने बी को मारा या बी को मारा, तो भाई किसी कोई बोल रहा है कि भाई सी ने मारा डी ने मारा, मतलब सुनी सुनाई है भाई, किसी ने कहा है कि उसने उसको मारा है, सुनी मैंने सुना है कि उसने उसको मारा है, सुना है, तो सुनी सुनाई बातें नहीं मानी जाएगी, वे एविडेंस नहीं माने जाते हैं, वे फैक्ट नहीं माने जाएँगे। ठीक है, तो इसी तरीके से सेक्शन सिक्स में यही बातें बताई गई है। और इसमें इंपॉर्टेंट यह है कि tape recorded and conversation is relevant. Tape recorded and conversation जो है वो रेलिवेंट माने जाते हैं कि सेक्शन सिक्स सेवन एट जो है इसमें केस महत्वपूर्ण केस है R M Malkani versus state of Maharashtra. ठीक है, R M Malkani versus state of Maharashtra का जो केस है वो इसी के अंदर से ही मतलब टेप रिकॉर्डर का बहुत ज़्यादा टेप रिकॉर्डर को रेलिवेंट माना गया है। ठीक है, अब बात करते हैं सेक्शन सेवन। ये बोलता है कि ओकेशन कॉज, ओकेशन कॉज और effect of fact in issue, मतलब प्रसंग हेतु या परिणाम। जैसे कि कोई भी अगर कोई भी क्राइम हो रहा है तो उस टाइम रेलिवेंट चीज़ें क्या ले सकते हो, हम हत्या हुई, हमें कैसे पता हत्या हुई है, तो भूमि पर खूनी के निशान है या गुथम गुथा के चिन्ह है, तो वो भी एक तरह से रेलिवेंट फैक्ट है। जो एफएसएल की जो रिपोर्ट होती है, एफएसएल वाले होते हैं, तो वही जहाँ पे मर्डर हुआ, ए और ए ने बी का मर्डर कर दिया तो उस टाइम खून गिर गया है, ठीक है, या बंदूक से मारा है या चाकू से मारा है, ठीक है, और गुथम गुथा के कुछ भी है, तो वो एफएसएल जो होते हैं वो एफएसएल वाले आते हैं तो वो रिपोर्ट वो एविडेंस को कलेक्ट करते हैं, ठीक है, रेलिवेंट चीज़ों को। तो उसी तरीके से तो ये सेक्शन सेवन में बताया गया है। सेक्शन एट में क्या बताया है, सेक्शन एट में बताया कि मोटिव मतलब हेतु, प्रिपरेशन तैयारी, कंडक्ट आचरण, ठीक है, मतलब कि कोई भी क्राइम करने के लिए भाई किसी को मर्डर करे तो उसका मोटिव क्या है, तो क्राइम करेगा, अगर उसको ए बी का मर्डर करेगा तो उसकी तैयारी भी करेगा, तैयारी के लिए कैसे मर्डर मतलब मर्डर करने के लिए क्या क्या सामान चाहिए वो अपने हिसाब से देखेगा, भाई तलवार चाहिए, बंदूक चाहिए, चाकू चाहिए, तो तैयारी करेगा, प्रिपरेशन करेगा, कहाँ से लाएगा। तो इन्हीं सबको हम बोलते हैं सर्कमस्टांसेस एविडेंस। क्या बोलते हैं, सर्कमस्टांसेस एविडेंस, ठीक है। तो कंडक्ट क्या है, आचरण जो उसका व्यवहार होता है, तो ये सब सेक्शन एट में बताया गया है, ठीक है, ये पॉइंट है। अब बात करते हैं दोस्तों सेक्शन नाइन की।
सेक्शन नाइन ये बोलता है कि आइडेंटिटी मतलब टेस्ट आइडेंटिफिकेशन परेड, शिनाख्त परेड। जैसे कि दोस्तों इसको हम कोरोस, कोरोबोरेटिव एविडेंस भी कहते हैं, संपोषक साक्ष्य। भाई जैसे कि भाई मर्डर हो, जैसे किसी ने ए ने बी का मर्डर कर दिया, मान के चलो किसी ने मर्डर कर दिया, अब भाई वो उसकी टेस्ट होती है, टीआईपी होती है, क्या होती है, टीआईपी। अब टीआईपी होगी तो टीआईपी कौन कर सकता है, जैसे कि मजिस्ट्रेट के सामने टीआईपी होती है और उसको जो टीआईपी हुई है, जो जो आई विटनेस होता है, आई विटनेस को वहाँ पे लाया जाता है और वो क्या करते हैं, वे बताते हैं कि कौन किसने मारा था, इनमें से कौन है। तो टीआईपी के जो बारे में सेक्शन नाइन में बताया गया है, ठीक है। तो केस इसमें महत्वपूर्ण है, Ramanathan versus state of Tamil Nadu, ठीक है। सेक्शन टेन ये बोलता है कॉन्स्पिरेटर, षड्यंत्रकारी, कॉन्स्पिरेसी। जैसे कि भाई क्या जो किसी ने ए ने बी का मर्डर करा या उन ग्रुप ने उसको मर्डर करा या ये लड़ाई हुई, तो क्या कॉन्स्पिरेसी थी उसके अंदर, क्या षड्यंत्र था? तो अगर षड्यंत्र होता है तो वो सब चीज़ें देखी जाती है, वो भी एविडेंस के रूप में माना जाता है, तो मुझे देखनी पड़ती है। तो ये केस है, ये महत्वपूर्ण केस जो बताए गए हैं, मिर्जा अकबर वर्सेस किंग एम्परर, ठीक है, एम्परर वर्सेस वैशंपायन। तो ये सेक्शन टेन में। सेक्शन इलेवन क्या है, when facts not otherwise relevant become relevant, मतलब कि कभी-कभी जो फैक्ट जो रेलिवेंट नहीं होते हैं वे भी रेलिवेंट माने जाते हैं। जैसे कि plea of L I B, L I B, plea of L I B ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अन्यत्र उपस्थित होने का अभिभावक, इसका मतलब होता है जो बर्डन होता है, बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर है, एक्यूज्ड के ऊपर होता है। मतलब कि ये केस है इंपॉर्टेंट है, Dudhnath Pandey versus state of UP, the burden of proof in the case of plea of L I B on the accused, अभियुक्त पर होता है, ठीक है। तो ये केस है जो दलाल सिंह बनाम जे एम सिंह का, ये भी इंपॉर्टेंट केस है। देखो इसका मतलब होता क्या है, इसका मतलब ये होता है कि, कि जैसे ए ने, चाहे किसी ने आरोप लगाया कि ए ने कि उसने मुझे आ, उस दिन मुझे वहां पे मारा था, तो वो ये बोलता है कि एक्यूज्ड के ऊपर अब बर्डन बोलेगा। एक्यूज्ड क्या बोलेगा कि उस दिन तो भाई मैं वहां पे था, दिल्ली में था, भाई ए ने बोला कि उसने मुझे वहां पे कोलकाता में मुझे मारा था, ठीक है, कोलकाता में मुझे मेरे ऊपर डंडे मारे, तलवार मारे, जो भी है। तो वो बी बोलेगा कि भाई मैं तो उस दिन तो दिल्ली में था, तो ये बर्डन किसके ऊपर हो गया, एक्यूज्ड के ऊपर हो जाता है, ठीक है। वो ये बोल देगा मैं दिल्ली में हूँ, तो वो चीज़ है वो भी एक रेलिवेंट मानी जाएगी, हाँ भाई था, ठीक है, तो भाई था, हाँ या ना, तो इस तरीके से भी चीज़ देखी जाती है। तो प्ली ऑफ एल आई बी जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
बात, अब बात करते हैं section twelve, amount of damage, नुकसान। जो नुकसान होता है, नुकसानी का जो है डैमेज, जो भी डैमेज होता है तो उसका जो है सेक्शन ट्वेल्व में बताया गया है, ठीक है। सेक्शन थर्टीन बोलता है क्वेश्चन ऑफ रेलिवेंसी, राइट और कस्टम, राइट और कस्टम के भी। Section fourteen state mind body feeling knowledge, मतलब कि नॉलेज भी एक तरह से एविडेंस के तौर पे काम करता है, knowledge, intention, good faith, bodily feeling and negligence. अब ये सब क्या है मैडम भाई, जैसे कि ए ने बी को चोरी का सामान बेचा, अब बी को पता है कि भाई ये चोरी का सामान है, बी को नॉलेज है भाई ये चोरी का सामान है, तो बी ने क्यों लिया, तो भाई यही नॉलेज जो है वो उसी नॉलेज के हिसाब से उसको भी भाई उसने अपराध किया है, ऑफेंस किया है, तो ये नॉलेज है, ठीक है। तो इस तरीके इंटेंशन क्या है भाई, सामने वाले उसको, उसको मारने का इंटेंशन क्या था, तो ये सब चीज़ें देखी जाती है। तो एविडेंस के रूप में ये सब चीज़ें देखी जाएगी, कोई भी क्राइम होता है वो सब चीज़ें देखी जाती है, तो ये सब एविडेंस का काम करता है, ठीक है। बात करते हैं अब सेक्शन फिफ्टीन की, एक्सीडेंटल और इंटेंशनल, मतलब आकस्मिक। भाई एक्सीडेंटल जैसे कि वे भी एविडेंस माने जाते हैं भाई, जैसे ए ने भाई एक, एक ही गाड़ी है तो गाड़ी को जला देना, ठीक है, कोई बोलता है गाड़ी एक्सीडेंट होकर जल गई या फिर ऑटोमेटिक जल गई तो एक्सीडेंटल हो जाता है, क्या होता है एक्सीडेंटल हो गया, ठीक है। सेक्शन सिक्सटीन ये बोलता है कोर्स ऑफ बिजनेस, कारोबार के अनुक्रम के बारे में बताता है, ठीक है। तो ये कुछ सेक्शन है जो आपको पता चल गए दोस्तों। तो बाकी सेक्शन के बारे में वीडियो बनाएंगे, तो आप I hope आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। तो जो और भी अच्छे तरीके से जानने के लिए सब, चैनल को सब्सक्राइब करें, और नोट्स अगर आपको ये चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, ठीक है। तो आपको ये एविड-, ये Evidence Act को आपको समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी Evidence Act में। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, धन्यवाद।